आज आदरणीय शरद पवार जी के नेतृत्व में हम तीनों दलों की एक मीटिंग हुई। उसमें आज हमने एक निश्चित किया कि 85, 85, 85, 270 का एक एकमत हमने किया है सीट के ऊपर। और जो 28 सीट है, जो हमारी अलायंस है, सिकाप होगी, कम्युनिस्ट होगा, समाजवादी होगा, 18 सीट है जो हमारी 18 सीट जो है, तो उसमें जो हमारी अलायंस जो दल है उनसे भी हम चर्चा करके उनको भी कुछ जगह देने का है।
18 सीट, 28 नहीं।
और ये कल हम लोग पास पास में ये बाकी सीटों पे भी हमारा क्लियरेंस हो जाएगा और महाविकास आघाड़ी करके हम लोग ये चुनाव लड़ने जा रहे हैं और महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी की बहुमत की सरकार आएंगी, इतना भी आपको अवगत कराता हूँ।
महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के तारीख जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, पार्टियां प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर रही है। शिवसेना यूबीटी ने भी अपने प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। शिवसेना यूबीटी की पहली लिस्ट में 65 उम्मीदवार के नाम हैं। उद्धव ठाकरे की पार्टी शिवसेना यूबीटी यानी कि उम्मीदवारों की पहली लिस्ट में आदित्य ठाकरे का भी नाम है। आदित्य वर्ली सीट से ताल ठोकेंगे। बीते कई दिनों में सीट बंटवारे को लेकर महाविकास अघाड़ी की बातचीत नतीजे पर पहुंच गई। बुधवार 23 अक्टूबर को ऐलान किया गया कि तीनों दल बराबर बराबर 85-85 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान घटक दल के नेताओं ने इसका ऐलान किया। शिवसेना के सांसद संजय राउत ने कहा कि 270 सीटों पर सहमति बन गई है। MVA के तीन दलों में 15 सीटों पर अभी भी चर्चा जारी है। बाकी बची हुई 18 सीटें MVA के सहयोगी दल के बीच बांटी जाएंगी। संजय राउत ने कहा कि हमारी आखिरी बैठक शरद पवार के सामने हुई। उन्होंने हमें मीडिया को संबोधित करने के लिए संजय राउत ने कहा कि हम PW, UPI, CPM, CPI और आम आदमी पार्टी को सीट देंगे। वहीं प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि गुरुवार यानी कि 24 अक्टूबर को बाकी बची हुई सीटों पर भी तस्वीरें साफ हो जाएंगी। हम गठबंधन में चुनाव लड़ने जा रहे हैं और हमारी बहुमत की सरकार आएगी। कांग्रेस, शरद पवार और उद्धव ठाकरे के बीच जिन 15 सीटों पर चर्चा होनी बाकी है, इसमें से कितनी सीटें किस पार्टी को मिलेगी ये आने वाले समय पे ही पता चलेगा। सवाल ये भी है कि इन 15 सीटों में से तीनों दलों के बीच फिर से बराबर बराबर सीटें बांटी जाएंगी या तय होगा कि कौन बड़ा भाई होगा।
बता दें कि समाजवादी पार्टी, आम आदमी पार्टी और अन्य दलों ने भी महाराष्ट्र में चुनाव लड़ने की इच्छा जताई है। सीट बंटवारे के तहत जो फॉर्मूला सामने आया है, इसमें साफ है कि महाराष्ट्र में MVA यानी तीन दलों के गठबंधन की जगह इंडिया गठबंधन मैदान में उतरने जा रही है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी इस चुनाव से रिलेटेड कोई भी जानकारी होगी हम आपको Aaj Tak Bharat पे शेयर करते रहेंगे। फिलहाल इस विषय पर अगर आपकी कोई राय है तो वो भी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी जानकारी आप तक हम और पहुंचाते रहें।